अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को knowledge 4 indian. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Caldikind 60K Sachet के बारे में, या फिर आप इसको पाउडर या ग्रेन्यूल्स भी बोल सकते हो। तो इस Caldikind के क्या फ़ायदे हैं, कैसे लेना है, क्या नुकसान है, क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो देखिए थर्टी फाइव रुपीज़ में जो है एक ग्राम आपको ये मिलेगा या एक ग्राम का ही सेसे आता है, और इसके अंदर जो है आपको एक ग्राम के ग्रेन्यूल्स मिलेंगे। तो देखिए समय के अनुसार जो है प्राइस बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। अब ये जो है Mankind Pharma वालों का है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है, आपने नाम सुना होगा। अब इसको खरीदना कहाँ से है, तो देखिए जो भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आप इसको खरीद सकते हो, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हो। तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप जो है इसको घर बैठे बैठे भी मंगा सकते हो। अब हम बात करते हैं कंपोजिशन के बारे में या फिर इंग्रेडिएंट के बारे में, इसमें क्या क्या है। तो देखिए इसमें आपको मिलेगा vitamin D3, जिसको आप Cholecalciferol भी बोलते हो, और ये रहेगा सिक्सटी थाउजेंड इंटरनेशनल यूनिट में, इसलिए इसका नाम है Caldikind 60K। तो साठ हज़ार जो है इंटरनेशनल यूनिट, काफ़ी अच्छी खासी क्वांटिटी में इसमें vitamin D3 दिया हुआ है। अब हम बात करें इसके फ़ायदे के बारे में, तो देखिए ये जो है आपकी हड्डियों को मजबूत करता है। इसके अलावा अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, जैसे कि अर्थराइटिस है, गठिया की प्रॉब्लम है, ऑस्टियोपोरोसिस है, ऑस्टियोमैलेशिया है, हड्डी आपकी कमज़ोर हो चुकी हैं, तो उस कंडीशन में ले सकते हैं, या फिर डॉक्टर भी इसको देते हैं। इसके अलावा ये जो है आपके ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए काफ़ी अच्छा है। और देखिए vitamin D3 अगर आप लेते हो तो कैल्शियम अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब होता है। ये मेनली बनाया जाता है Cholecalciferol कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने के लिए। तो देखिए जो भी हम खाते हैं, खाना खाते हैं, तो उससे हमको बहुत सारे विटामिन, मिनरल्स, कैल्शियम ये सब मिलता है। तो देखिए कैल्शियम आप लेते हो, लेकिन वो एब्जॉर्ब होना भी ज़रूरी है हमारी बॉडी में। अगर कोई चीज़ हमारे अंदर एब्जॉर्ब नहीं होगी तो उसका कोई भी फ़ायदा नहीं है, इसलिए vitamin D3 लेना बहुत ज़रूरी है कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन के लिए। तो इस प्रकार से इसके जो है फ़ायदे हैं। इसके अलावा इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि अगर आपको फ्रैक्चर वगैरह हो जाता है, हड्डियाँ टूट जाती हैं, तो उसमें आप ले सकते हो। इसके अलावा ये जो है आपके इम्यूनिटी सिस्टम को भी इम्प्रूव करता है और आपके मसल्स और बोन के लिए काफ़ी अच्छा है। या फिर अगर आपके मसल्स में या फिर हड्डियों में दर्द होता है तो उस कंडीशन में भी ले सकते हैं। तो देखिए कई बार होता क्या है कि जो हमारे मसल्स का दर्द होता है या हड्डियों का दर्द होता है, ये कैल्शियम की कमी से भी हो जाता है, d3 की कमी से भी होने लगता है।
तो इस प्रकार से आप इसको ले सकते हो। बाकी आपके दांतों के लिए अच्छा है और जो प्रेग्नेंट लेडी है तो प्रेग्नेंट लेडी भी इसको ले सकती हैं और आफ्टर प्रेगनेंसी भी इसको लिया जा सकता है। इसके अलावा जिन लेडीज़ों का मीनोपॉज वगैरह हो जाता है वो ले सकती हैं। और देखिए हेयर लॉस भी कई बार होता है अगर इसकी कमी हो जाए तो, तो उसमें भी फ़ायदा करता है। और अगर आपको कमजोरी जैसा लगता है या फिर जल्दी थक जाते हैं तो कहीं ना कहीं vitamin d3 भी कम हो सकता है और ख़ास तौर से लेडीज़ों में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा अगर आपकी एज ज़्यादा हो गई है तो ओल्ड एज में भी इसको लिया जा सकता है, क्योंकि ओल्ड एज में काफ़ी जो है ये प्रॉब्लम होती है विटामिन डी या vitamin d3 की बोलूँ तो मैं। तो इस प्रकार से इसके फ़ायदे थे। अब हम बात करते हैं इसको यूज़ कैसे करना है, कैसे लेना है। तो देखिए एक सेसे या फिर मैं बोलूँ तो एक ग्राम जो है आपको एक गिलास पानी में डाल लेना है या फिर आधी गिलास पानी में आप इसको डालकर ले सकते हो, या फिर इसको आप जो है दूध के साथ भी ले सकते हो। तो वाटर या मिल्क दोनों के साथ ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसको एक हफ्ते में केवल एक ही बार लेना है और इसको जो है आपको 45 दिन तक लेना है, मतलब एक महीने में 4 बार, या मैं बोलूँ तो पूरे डेढ़ महीने में इसको 6 बार लेना है, मतलब एक हफ्ते में एक बार ही लेना है। और इसको कभी भी ले सकते हो, चाहे दिन में लो चाहे रात में लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा है, बटर स्कॉच फ्लेवर में आता है और शुगर फ्री है, मतलब जो शुगर के मरीज हैं जिनको डायबिटीज़ है वो भी इसको ले सकते हैं। अब मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए नहीं है, और जो प्रेग्नेंट लेडी है वो ले सकती हैं, लेकिन डॉक्टर से या गायनेकोलॉजी से सलाह करके, क्योंकि प्रेगनेंसी में अननेसेसरी अपने मर्जी से कुछ भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि पहले से आपकी calcium with vitamin D three चल रही हो, इसलिए डॉक्टर से कंसल्ट कर लें तो बेहतर रहेगा जो प्रेग्नेंट है वो लेडी। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो नोजिया जैसा लग सकता है, वोमिटिंग हो सकती है या पेट वगैरह ख़राब हो सकता है। ऐसा कुछ भी होता है तो आप चाहें तो इसको लेना बंद कर दें और डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। अब ये जो है पहले से कोई आपकी कैल्शियम या डी थ्री चल रही है मेडिसिन तो उसके साथ नहीं लेना है। हाँ, इसके अलावा कोई भी दूसरी मेडिसिन चल रही है तो उसके साथ बिल्कुल इसको ले सकते हो, क्योंकि देखिए ओवरडोज नहीं करना है। पता लगा आप पहले से कोई टैबलेट या कैप्सूल ले रहे हैं कैल्शियम की या डी थ्री की, तो उसके पहले आप डॉक्टर से कंसल्ट कर लें तो बेहतर रहेगा। अब देखिए इसको कब तक लेना है, तो जैसे कि मैंने बता दिया इसको डेढ़ महीने 45 दिन तक आप ले सकते हो और हफ्ते में एक बार, लेकिन ये डिपेंड करता है आपकी प्रॉब्लम पर। अगर आपको क्या प्रॉब्लम है, कितनी समस्या है, तो इसके जो डोज है ऊपर नीचे हो सकते हैं, तो उसके लिए आपको डॉक्टर से सलाह लेनी पड़ेगी, क्योंकि आपको क्या प्रॉब्लम है, कितनी प्रॉब्लम है, ये मैं नहीं बता सकता हूँ। तो ये डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर। अब फ़ायदा कब तक देखने को मिलेगा, तो कम से कम एक महीना लेके देखिए, एक महीने बाद आपको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा। देखिए अगर आप ये कैल्डिकाइंड लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, और स्मोकिंग और जंक फूड, ऑयली, मीठा, ये सब ना खाएं, ये सब बेकार होता है हेल्थ के लिए। आपको हेल्दी डाइट लेना है और एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखना है। और थोड़ी सी देखिए नेचुरल जो आपकी sunlight जो होती है उसे नेचुरल विटामिन डी मिलता है, तो आप थोड़ा सा अगर sunlight लें सुबह की, अगर आप धूप लें तो बेहतर होता है। इससे नेचुरल जो है हमको विटामिन डी मिलता है।
तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है और इस टाइप से अगर आपको और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.